हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल Inayat vlog में। गाइस आज हम जानेंगे हिरन के बारे में कुछ रोचक जानकारियां, जैसे कि पूरे विश्व में कितने सारे हिरन हैं या फिर हमारे इंडिया में कितने हिरन हैं, हिरन की कितनी सारी प्रजातियां होती हैं। ऐसे ही काफी रोचक जानकारियां जानने के लिए आइए चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं हिरन के बारे में कुछ amazing facts.
क्या आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में हिरण की लगभग साठ प्रजातियां पाई जाती हैं?
भारत में सबसे छोटे हिरण की प्रजाति को माउस Deer कहा जाता है। हाल ही में इसे छत्तीसगढ़ में देखा गया था। इससे पहले इसे एक विदेशी नागरिक द्वारा सन 1905 में देखा गया।
हिरण लगभग तीस फीट तक छलांग लगा सकते हैं। हिरण की दौड़ने की रफ्तार पचास किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। हिरण की आंखें उसके सिर के किनारे पर स्थित होती हैं। इसका लाभ ये है कि हिरण खुद के आसपास तीन सौ दस डिग्री देखने में सक्षम है। हिरण का जीवन काल प्रजाति के अनुसार औसतन दस से पच्चीस साल तक की हो सकता है। हिरण के सूंघने की क्षमता मनुष्य से सौ गुना ज़्यादा होती है। हिरण को एक स्तनपायी माना जाता है जो आमतौर पर पश्चिमी घाट या अमेज़न वन जैसे जंगलों में रहते हैं। युवा हिरण आमतौर पर अपनी मां के साथ लगभग एक साल तक रहते हैं। धरती के सभी जीव जंतुओं में हिरणों की आंखें सबसे बड़ी होती हैं, साथ ही ये बेहद खूबसूरत भी होती हैं। हिरण की त्वचा के विभिन्न गुण कपड़े और गहने के निर्माण के लिए भी उपयोगी होती हैं। मादा हिरण अपने बच्चों को झाड़ियों में छुपा कर रखती है और दिन में लगभग छः बार जाकर उन्हें दूध पिलाती है। हिरण के बच्चे एक दो साल के होने तक अपनी मां के साथ ही रहते हैं। हिरण की जनसंख्या उनकी त्वचा और मांस के लिए हिरण के अत्यधिक शिकार की वजह से घट गई है। दुनिया में लगभग तैंतीस पॉइंट टू मिलियन हिरण हैं, जिसमें से भारत में लगभग दस मिलियन हिरण पाए जाते हैं। हिरण का गर्भकाल एक सौ अस्सी से दो सौ चालीस दिनों के बीच होता है। हिरण की उछलने की ऊंचाई लगभग दस फीट तक हो सकती है।